हलो एविवन कैसे आप सब आप सभी का करें सक्सक्राइब चैनल पर एक बार फिर से वेलकम है के एस पेलिम्स 2023 का जो फॉर्म आप लोगों ने लगाये थे उसमें एज लिमिट 32 एर्स था लेकिन जी एडी की वेबसाइट पे जब नोटिकेशन आया था एज लिमिट बढ़ा सब्सक्राइब नोटिकेशन में पूरा नोटिकेशन इस वीडियो में हम एंड तक डिसकस करेंगे तो वीडियो को लाइक कर देजिए शेयर कर लेजिए अपने फ्रेंड्स के साथ तो आप सभी को एक और चीज़ बता दू जो लोग फॉर्म नहीं भर पाय थे 32 साल होने की वजा से आप सब के लिए लास्ट इट भी बढ़ा दिया गया है 19 जून 2023 तक तो साथियो आप सब के लिए बहुत ही आप कह सकते हैं की इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन है आप सब का जो अपकमिंग एक्जाम है प्रेलिम्स का आप अलीजिबल है उसके लिए और आप वह प आप सब जानते हैं जेके पीएसी की जो केस की रिक्रूटमेंट नोटिफकेशन आई थी उसमें जनरल केटेगरी में एज लिमिट 32 रखा गया था तो काफी सारे बच्चों किया था क्वेरी की थी कि इतनी काम एज लिमिट क्यों है तो आप सब जानते हैं जी एडी की जाते हीस का आप देख सकते हैं अमनी स्क्रीन पे कि जो आपकी एज लिमिट है वो ओपन मेरिट की अब 35 कर दी गई है यानि कि आपका जो डेटा बर्थ है वो एक जनवरी 2002 के बाद का नहीं होना चाहिए और एक जनवरी 1980 से पहले का नहीं होना चाहिए ऐसे ही रिजर्व क उसको देखके या उसके चक्कर में फॉर्म नहीं भरा तो अब नहीं फॉर्म कैसे बढ़ेंगे तो उसकी डेट भी बढ़ा दी गई है लास्ट लाइन आप देख लीजिए लेट देट लास्ट टेट फॉर फाइलिंग ऑनलाइन एप्लिकेशन फॉर के एस टुन्टी टॉ 2023 तो अब आप उनिस छे यानि कि आज है पांच तारीक तो पूरे दो हफ्ते का आपके पास टाइम है आप सभी फॉर्म बढ़ सकते हैं तो आप सभी को पहले ही आपकी एज लिमिट बढ़ा दी कि यह बहुत ही अच्छा स्टेब है और अगर आप में से जो सीरियस 317 कोई क्वेरी है तो पोच सकते हैं ओफलाइन प्रेलिम बैच क्रैश कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है सुबह 9 से 12 बजे का तो आप जोइन करने के लिए विजिट करें करियर सक्सेस ऑपोजिट साइंस कॉलेज के नार्लोड जमू तैंक्यू सो मच अल्द बेस्ट